सो पेरेंट्स, जैसा कि आपने हमारे प्रीवियस वीडियो में देखा था कि RIMC Dehradun के जून एंट्रेंस एग्जामिनेशन के फॉर्म रिलीज हो चुके हैं। क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थी, आपका बच्चा कब अप्लाई कर सकता है, उसका डेट ऑफ बर्थ क्या होना चाहिए, वो सारी चीज़ें हमने प्रीवियस सेशन में ऑलरेडी कवर किया हुआ है। अब उससे आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे मंगवा सकते हैं। जी हाँ, जो प्रॉस्पेक्टस है उसे आप अपने घर पर कैसे मंगवा सकते हैं ताकि आप उसमें अपने बच्चे की डिटेल्स फिल करके आपका जो रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट है वहाँ के एजुकेशनल डिपार्टमेंट को वो फॉर्म सबमिट कर सकें। तो आज की इस वीडियो का एजेंडा होगा that how to apply for the prospectus या फिर ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे मंगवा सकते हैं उससे रिलेटेड। तो मैं हूं SUNIL SHARMA और आप देख रहे हैं the online guru. ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स हम आपके लिए अवेलेबल करते हैं। इन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहूँगा, हमारी तरफ से ऑनलाइन live classes सेशंस भी अवेलेबल करवाए जाते हैं। इनमें इनरोल करने के लिए आप दिए गए नंबर 7737653468 पर डिटेल्स ले सकते हैं। ये हमारे कुछ RIMC के प्रीवियस सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं, आप भी इनकी तरह Online Classes में इनरोल करके अपना सिलेक्शन करवा सकते हैं। चलिए तो अब हम लोग चलते हैं RIMC की ऑफिशियल वेबसाइट पे और देखते हैं कि आप प्रॉस्पेक्टस को कैसे अप्लाई करेंगे। सबसे पहले आप किसी भी ब्राउज़र पे जाएं, ब्राउज़र पे rimc.gov.in पे लॉगिन करें। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। अब आपको क्या करना है, जस्ट सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि online payment for RIMC prospectus and application form लिखा हुआ है। जस्ट आप इसे यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो थोड़ी देर में आपके सामने एक लिंक एक्टिव हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं एसबीआई का पोर्टल एक्टिव हो चुका है, जिस पे आप ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू फॉर्म मंगवा सकते हैं। तो क्या करना है, आपको इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेने हैं, I have read and accept पे क्लिक करना है और प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करते हैं, आपके सामने यहाँ पे एक कैटेगरी दी हुई है। अब कैटेगरी क्या क्या है, आप प्रॉस्पेक्टस मंगा रहे हैं S C S T category के लिए या फिर जनरल कैटेगरी के लिए। अब आपके मन में आता है कि ओबीसी वाले कहाँ अप्लाई करेंगे, तो ओबीसी वाले जनरल के अंदर ही अप्लाई करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग इसको सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि आपका जो फॉर्म फीस है वो उसी अकॉर्डिंग लगेगा। तो यहाँ पे आपने जो भी कैटेगरी थी वो सिलेक्ट कर दिया है। सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने देखिए इंफॉर्मेशन लिखा है, कैंडिडेट नेम। अब बच्चे का जो भी नाम है ना वो आप यहाँ पे प्रॉपरली एंटर करने वाले हैं। मैं जस्ट आपके लिए कुछ भी यहाँ पे एंटर करके दिखा रहा हूँ। पेरेंट्स नेम आपको यहाँ पे एंटर करना है, तो पेरेंट्स नेम आपने एंटर किया।
फुल एड्रेस, देखो आपका एड्रेस यहाँ पे प्रॉपरली आप एंटर करेंगे क्योंकि जो फॉर्म है आपके इसी एड्रेस पे आने वाला है, ठीक है। तो वो प्रॉपर एड्रेस डालेंगे। आप यहाँ पे अपना सिटी डालेंगे, आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं वो स्टेट यहाँ पे डालेंगे। आपका जो पिन कोड नंबर है आप वहाँ पे पिन कोड डालेंगे। आपका एग्जैक्ट जो मोबाइल नंबर है आप वहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद एड्रेस से रिलेटेड कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे वो एडिशनल इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं। ये तो होगा कि बच्चे की डिटेल्स, ठीक है, जिसके नाम पे ये फॉर्म आने वाला है। अब आगे देखिए, अब यहाँ पे आपको एंटर करना है आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ। किसके लिए आप एंटर कर रहे हैं? पर्सनल बैंकिंग के लिए कर रहे हैं। इसका मतलब जिस अकाउंट से आप पेमेंट कर रहे हैं ना उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो यहाँ पे जिसका अकाउंट है उसका नेम एंटर करेंगे, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस जो पेरेंट्स हैं उनका ही यहाँ पे एंटर होने वाला है। उसके बाद नीचे जो इमेज वाला कैप्चा है वो आप एंटर करके क्या कर देंगे, सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप पहुंचेंगे कहाँ पे, आप पहुंचेंगे पेमेंट गेटवे पे। पेमेंट गेटवे आप अपने debit card, credit card, QR code etcetera से क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर देंगे। और जैसे ही आप पेमेंट सबमिट करते हैं अराउंड 15 डेज से 20 डेज के अंदर आपके घर पे आपका जो प्रॉस्पेक्टस है वो पहुंच जाएगा।
सो आई होप आप सभी को आज का सेशन हेल्पफुल लगा हो। ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए हमें सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपके कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। विद इन 24 आवर्स आपके सभी डाउट एंड क्वेरीज को हम आंसर करेंगे और इस वीडियो को हर उस एस्पिरेंट तक पहुंचाइए जिन्हें इसकी रिक्वायरमेंट है। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।